नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सौरभ रावल है। मैं Indraprastha Apollo Hospital दिल्ली और जेपी हॉस्पिटल नोएडा में Senior Consultant हूँ डिपार्टमेंट ऑफ स्पाइन सर्जरी में। आज हम आपसे स्पाइनल फ्रैक्चर्स या spinal injury यानी कि रीढ़ की हड्डी के फ्रैक्चर और ख़ास तौर पे बुज़ुर्गों में ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से होने वाले स्पाइनल फ्रैक्चर्स के विषय में बात करेंगे। किसी नॉर्मल पेशेंट में स्पाइन में फ्रैक्चर होने के लिए बहुत ज़ोर से चोट लगनी ज़रूरी है, यानी कि बहुत ज़ोर से यदि कोई कार एक्सीडेंट हो या फिर कोई बहुत ऊंचाई से गिरे तो ही स्पाइन की हड्डी फ्रैक्चर होती है। इस स्थिति में ये देखना बहुत ज़रूरी है कि स्पाइनल कॉर्ड पे कोई चोट पहुंची है या नहीं। यदि स्पाइनल कॉर्ड में कोई चोट नहीं आई है तो 60% इस तरह के फ्रैक्चर्स को रेस्ट और बेल्ट से पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है और 3 से 6 महीने में पेशेंट पूरी तरह से अपनी नॉर्मल जीवन शैली में वापस से लौट जाता है। यदि चोट के समय पे स्पाइनल कॉर्ड में इंजरी आई है तो इसके वजह से पेशेंट को हाथों और पैरों में पैरालिसिस हो सकता है। ये एक गंभीर समस्या है और इस तरह के केसेस में ऑलमोस्ट हमेशा स्पाइन के ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ती है, जिससे कि पेशेंट का नर्सिंग केयर, फिजियोथेरेपी, बिठाना, व्हीलचेयर पे घुमाना, ये सारी चीज़ें तुरंत शुरू हो सकें। लेकिन इन सब के बावजूद भी यदि पेशेंट को ऑपरेशन से पहले ही चोट लगने के वजह से पैरालिसिस है तो इस चीज़ की रिकवरी में 1 से 6 महीने का समय या कभी-कभी उससे भी अधिक लग सकता है और काफ़ी फिजियोथेरेपी की आवश्यकता पड़ सकती है। दूसरी तरह के स्पाइन फ्रैक्चर्स बुजुर्गों में उम्र के साथ और मीनोपॉज के बाद हड्डियां कमज़ोर होने के वजह से यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से होती हैं। इस तरह के फ्रैक्चर्स को होने के लिए बहुत ही मामूली चोट की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि पेशेंट का पैर फिसल जाना बाथरूम में या सीढ़ी पर से पैर फिसल जाना, या कभी-कभी हमने ये देखा है कि पेशेंट को कोई चोट ना भी लगी हो या झुकने के वजह से या माइनर छींक आने के वजह से भी स्पाइन में फ्रैक्चर आ जाता है। यदि इस तरह का फ्रैक्चर हो भी जाए तो कोई घबराने की बात नहीं है, क्योंकि 95% इस तरह के फ्रैक्चर जो हैं वो simple bed rest, belt, calcium, vitamin D या कुछ आम दवाइयों से ही पूरी तरीके से 1 से 3 महीने में हील हो जाते हैं और ज़्यादातर बुज़ुर्ग लोग जो हैं वो 1 से 3 हफ्ते के अंदर वापस से थोड़ा बहुत चलना फिरना, टॉयलेट तक जाना, ये सब चीज़ें शुरू कर लेते हैं। यदि किसी पेशेंट को बिल्कुल ही दर्द में आराम ना आए और बहुत तेज़ी से दर्द हो या 1 महीना 1.5 महीना हो गया चोट लगे हुए बट फिर भी आराम नहीं आता है, तो एक हम लोग इसमें प्रोसीजर करते हैं जिसको हम लोग Balloon Kyphoplasty, vertebroplasty या सीमेंट इंजेक्शन के नाम से जानते हैं। क्योंकि इन बुज़ुर्गों में कोई बहुत बड़ा स्पाइन सर्जरी करना पॉसिबल नहीं होता है, तो इसीलिए इस ऑपरेशन का इजाद किया गया है और इसको हम एक ऑपरेशन नहीं कहते बल्कि एक प्रोसीजर कहते हैं। इसमें बिना किसी भी तरह की चीड़फाड़ किए हुए एक छोटे से कट के थ्रू एक नीडल अंदर डाली जाती है, जिसके अंदर से एक बलून डाल के हड्डी को वापस से उठा दिया जाता है और उसी के अंदर सीमेंट डाल दिया जाता है, जिससे कि तुरंत ही पेशेंट को पेन में रिलीफ आ जाता है और सेम डे या अगले दिन ही पेशेंट जो है हॉस्पिटल से छुट्टी लेकर घर जा पाता है। Balloon Kyphoplasty का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसमें कोई ब्लीडिंग नहीं है, कोई चीरफाड़ नहीं है और लोकल एनेस्थीसिया के अंदर ही ये ऑपरेशन किया जाता है, क्योंकि बुज़ुर्गों में जनरल एनेस्थीसिया देने के बहुत सारे रिस्क रहते हैं। अंत में मैं आपसे यही कहूँगा कि यदि किसी को spine fracture हुआ भी है तो कोई घबराने की बात नहीं है, क्योंकि आज के इलाज के थ्रू इन इस तरह के फ्रैक्चर्स का 99% तक सफल इलाज किया जा सकता है। यदि आपका और कोई सवाल हो या कोई क्वेरी हो तो आप हमें watsapp या कॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।